गुरु नानिक यंगद गुरु अम्रदास पदबंद रामदास अरजन गुरु वर्शिरी हर को बिंद हरी राय हर क्रिशन गुरु तीग बहादर चंद। दसमें गोबिंद सिंग गुरु नमो चर्न अर बिंद। जिसमें अम्रत ग्यान है मानक बगत वराग। गुरु ग्रंथ साहिव युदद बंदों कर अनुराग। सिरी गुर सब्द कमाये जिन जीते पंच बिकार। तिन संतन को बंदना सिर चर्न अन बागतार। एक गुनकारा सद गुरु ते प्रसाद सच होए वाहि गुरु जी की फते बिग्न बिनासन सोए काबुद प्रवतुच्छ हमारी बर्न सकै महमा जो तिहारी हम ना सगद कर सिफत तुमारी आप ले हो तुम कथा सुधारी। सातना सिरी वाहि गुरु साहिब जी एक ओँकार। हुकम सात स्री वाहि गुरु जी की फत है जफर नम है स्री मुखवाक पात साही दस्वी कमाले करामात काइम करीम अरजा बक्ष राजिक अरहाको रहीम कमाले करामात काइम करीम अरजा बक्ष राजिक अरहाको रहीम वाहि गुरु जी का खाल सा वाहि गुरु जी की पत है गुरु रूप गुरु खाल सा सा संग जी साटे सारयां देतार मदेपिता साहब-कमाल साहब-जमाल तंशी गुरु गोविन सिंग्छ जी महराथ जी मुबार्च रसना तो अचारी होई बाणी जफर नामा जफर मायने जित जित ता पैगांँ साथ संकर जी, गुरु गोबिन सिंग साहिब जी दी इस अलोग के करचना दे शब्दा दी विचार करन तो पहला कुछ प्राथनिक बेंतियां और एसी तरीके दे नाल कुछ एस पावन और पवित्र बाणी दी जो उत्खानिका है ए बाणी के में रची, मालिक ने क्यों रची, उस तक कुछ पिछोकर आप जी देनार सांजा करना अत्यांद जरूरी लाजमी है साथ संकर जी ए जफर नामा या ये शब्द जफर नामा ए पहली वार नहीं दुनिया विचवर दिया गया बड़े बड़े लिखारी हुए शाह नामा एक नाम दी पुस्तक है जो एरान दे महान विद्वान फिर्दोसी ने लिखी उस दे सथ हजार बेंट संद महमूद गजनी दी उसिफ्ट सी साथ संकर जी फिर्दोसी अपने समेदा बहु बड़ा विद्वान सी उस दा जिकर मैं ताँ कर रहे हैं क्योंके कल की तर साइव जी दी रसना दुआरा एवानी दे विच फिर्दोसी रूमी ते होर सारे कवियां दे नाम आउने हैं साथ संकर जी फिर्दोसी बड़ा बड़ा विद्वान है लेकिन विद्वाना दी एक मजबूरी हों दिया विदाते ने अनीती कीती ओए कीती के तू संता दे नाड टेट लगा दे एपावर समरेते करता पंडित गुलाब से नजी दी राया कि जे तू दु दुनिया विद्वान बड़ाए महात्मा बड़ाए ता हे रभा हे बदादा ब्रह्मा जी नू कैखर के उस संबोदन करदा तू नाटेटना लओदा क्यों करके अक्सनू विद्वान ने भी संत ने भी अपने पेट पालना करना हुंदा है एक गुरुनानिक दा कारेया जेड़ा कहिंदाया के नदियां होवे तेनमा सुम होवे दुद कियो साथ संग की बाकियां कोड़े कीदा नहीं हुंदा पेट पूरती वास्ते हर किसे नू साधन जाईदा फिर दौसिये ने साथ हजार बेंता दी एक कविता एक रचना लिखिया जिसना नाम इरान देविच शाह नामा है और उसनू एक एक बेंत दा एक एक दमड़ा मिलना सी ताँ उसने लिख दिती महमूद घजनी दी तरी हिंदुस्तान दी तर्थी देविच मुगल जिडिये सल्तनत हकूमत चलनी है बाबर बादशातों बाबर दा बड़ डेरा होया है तिमूर और जफर नाम इना गल एते ए रिच दिया रड़ दी है कि शर्फो दीन नाम दा एक व्यक्ती होया उसने गुरु कल की तर साहिव जी तो बहुत पहला कोई 1410 इस वी दे विच जफर नाम नाम दी लिख ते उसने एक तियार कीती जित दा पैगाम उस दा भी उसने नाम रखेया पर ओ बिगाओ कलम सी ते उसने ते मूर दी तलवार दी सिफ्ट कीती ओ अज़ाद कलम ने सी गुरु गोविन सिंग महराज साहिव जी ने जफर नामा लिखेया जमीन और असमान दा पर कहा ए बाणी है साथ संगर जी थोड़ा को इतिहास वनते आनमा रिये के मालक ने केड़ेयां समया दे विच उस वेले दा बाता वर्न की सी जदो साथे तरमदे पिता तन शीरी गुरु गोविन सिंग जी महराज शाहि शहन शाह गुरु गोविन सिंग बाद शाह दरवेश गुरु गोविन सिंग जेडे कदे चंदंग दी चौंकी आप जी दे चंगना वास दे सवा सवा लक रपे दी सी पर साथी हाथी नो ट्रेन कीता सी पहाडी राजिया दी पेट पर साथी हाथी आप दे सीस उपर जमें सिख चावर चला रहे श्री गुरू गरंट साथी उपर एस पर कार एक हाथी चलोंदा सी आप जी दे सीस उपर कल की कलगी दे जिगे विच हीरे जड़े हुए एहो जी शाही ठाट वाट वारे कुरू करकी तर साहिव जी सन साथ संगे जी समय दी तबदीली हुए तुसी सारे तिहास तो वाकफ हूँ किला अनदगड आप जी ने शटेया प्रवार विच होड़ा हुए करदे करदे महराज साहिव जी माच्छी वाड़े जंगला दे विच पहुँच दे हाँ माच्छी वाड़े दे विच ओ बाणी ख्याल पादशाही दसमी मितर पे आरे नू हाल मुरीता दा कैना सचे पादशाजी दी अंदर दी तस्वीर उना दी मानसिक विर्टी दी तरजमानी उपावन और पवित्र शबन साड़े दे हास विच साथ संगत की ओंदा उस तो बाद साथ संगत जी महराज साहिव जी दीने पहुँच दे दीने कांगड क्योंके समा थोड़ा आया इस करके जल्दी दे नाड में था नोते लेके जा रहे हां दीने कांगड महराज साहिव जी पहुँच दे या और दीने दे नाड आपकी दा संबंद है समा एतन दा सी एक गीत भी बढ़े हा के पत्ता पत्ता सिंगा दा वैरी साथ संगची सिंगा दे वैरी ता मगरो बढ़े समा एहो जा सी के कल की तर साहिव जी दे वी वैरी समे दी हर चीज बढ़ चुकी सी एहो जा गुर्दवारिया और गुर्ता मा दे दर्शन करंदे सुपाग मिले जेना दे विच गुरु कलगी तर जी ने रातरी दे वेले नौकर दे कोड़ बतीत की ती मालक ने कुंडानी खोलेया कि मैं इना नू पना देवांगा ते किते मैं ना फड़या जावांगा ए नहीं समझदे कि जो इस शबते विच ओना अमा बक्ष तू ता सारी दुनिया ए जिड़ा दुनियावी पक्षो कठनाई वाड़ा समा आया होया है महराज साह जी दीने अपड़ दे हन दीने कंगड़ उथे महराज शेमे पाशा जी दा महान सिख उस दी विच ओन दे विच ओन तिन परासन शमीर लखमीर ते तक्त मल एतिन परासन ओ जड़ा गुर्मु पास्दे विच राय जोद करके आया जोदों गुरु सर महराज दी लड़ाई होई महराज शेमे पाशा जी ने ओ जंग कीता जिस विच सचे पाशा तान गुरु हर्गो बिन साहिव जी महराज जी दी किरपान दा तेग दा असर लला बेग ताई होया लला बेग चटकाया साथ संगत जी उन्थे महराज साहिव गया जी दाया नन सिख बाबा राय जोद जी इना ने कंर बेग नो मारया ऐसे महान सिख दी अश वच विच्चूं एत तिन सहेव जादे सफू ता साथ संगत जी पाई लख मीर पाई श मीर ते पाई तक्ट मल जी महराज साहईब जी इना कोड़ आउंदेया रेन नु महराज साहईब जी इना दे कोड इना दे मेला दे विच भी अवास कर सकदे सी पहलो प्रिखेया लई के हेव सिखो तुसी सानु कहिंदेया के साधे कोड़ रवो मुगल सलतनत ने तुआनु शड़णा ने वो केर लगे नहीं महराज साचे पासशाल त्वाड़ी शड़ लेया ता दरगाद रिगादेया तोlerweile खुल देया हन दरगादे दरवाजे ख़लदे हन असी तवाड़ वास्ते कदे दराजा नहीं मन कर सकदे पर फिर भी सचे पाशा ने मालिक दे मन दी कौन जान सब दा खोरे इना दा सोचे आ के इना ताइना तशदद होवे इना नेउ कोई औरंग जेव दी जुलम दा समना ना करना पवे इना दे मेला दे रेंड दी बजाए साथ संगत जी जिते जफर नामा साहिब बाड़ी लिखी गईया पाई देस्तू तर खान बड़ा किर्टी सिख है और गरीब है दसा नोहादी किर्ट करदा ओदे करदे विच रह करके माहराज साहिब जी ने जफर नामा लिखेया साथ संगत जी बाड़ी सानु समझाओ दिया कि जोद ओहा जुगत साहिश है काया फिर पल्टिया कि गुरु नानिक देव जी माहराजी ता कल्ला जम्माई बदलिया जोद एक को इसी जोद रूप हर आप गुरु नानिक कहाए हो जिस मजमून सबजेक टीचे ते मैं आरे ह तुसी अपना इतिहास त्यान नार बाचो पाई देशू त्रखान दे कार तेन महीने ते तेरा देन गुरु कल की तरसाइब जी माहराजी ने नवास रखिया और जफर नामा लिख दिता जिस ते नार मुगल सल्तनत हिली गई सी पहले जम्मेवल त्यान करो गुरु के सिख एमना बादी गल्या ओथे वीग तरखान दा कारेया जी दे नाम नार असी सारे वाकेफिया ओसी पाई लालो तरखान जेस वेले बाबर ने पारत उपर कूच की ती पजाक को एमना बाद तो दूर बाबरतिया फोजां सन एक पैर पाव तिन केंटे रिंदे सन ओस वेले जैसी में आवाए खसम की मानी तैसरा करी ग्यान वे लालो पाप की जंज ले कावलो ताया जोरी मंगे दान वे लालो बाबर लग पाज उखाड़न वासते दुनिया नु सुझेत कर नवासते पाई लालो सिखते तरस करके सचे पाशा जी ने तर्खान पाई लालो दे कर गरीव और किर्टी सिख़ दे कर दे विच निवास रख करके ते मुगल हरकूमत नो एक बारी चुंचे ओड़या सी बाबर वानी दे नाड़ हुण दस्वा जामा आगया साथ संगजी ते रूप बदल गए हन पाई देसुवी तर्खानेया मैं जाद दे नाड़ने समद कर रहां लेकिन तर्खान सी लकड़दा कम करनवारा किर्टी सिख दसां नोहा दे करनवारा ओदे करदे विच और साथ संगजी करवी ओदा के हो जया और कमरा केड़ा मालिक ने लिया उस दे करदा चुबारा ते चुबारा भी कच्चा उस दे विच गुरु कलगी तरसाइफ जी ने ए जफर नामे दी बाणी आप जी ने अचारी साथ संगत जी कोई भी बानी हुदिया, बानी दी उठानका हुदि Мाले किसे कारन करके रच दे किसे कारन करके बोल दे हम आप जी नू विचारा दितियां, इव विचारा इतहास दियां खो ज हम संपर्दामा दे विच एस बाणी दी उथान का जो वड़े महापुर्ष बहुती सदकार योग पंत रतन संत बाबा गुरुबचन सिंजी खाल सा पिड़ावाडे सुनाओं दे सन और समुचियां संपर्दामा दे विच इस दी एही रूप रेखा दसी जान दिया साथ संपर्दाजी सिखा दे मन दे विच एगल गुर्बलास पादशाई दस्मी दे विच कोवर सिंग उड़ाने वी बेंत गुर सिखा दे विच एसे गल दिया वक्रियां वक्रियां रूप रेखामा सिक केंदे सचे पादशाई एते हास दी तमारीग की कवेगी जे और अंगा बच के निकड जाबे ये ते हास दी तवारीख की कवेगी के आप जी ने आपने चार पुत्र शहीद करवाला है साथ संगत जी चार पुत्रां दी गल अई थे पुंचन तो पहला आ जफर नामा लिखन तो पहला थोड़े को समय दी गल सी एन आई तिन मीने और तीरा दिना देविच पाई परम सिंग ते तरम सिंग आप जी कोड़ आए ये पाई रूपे दे वन्शच सन पाई रूपा विश्णे में पाशा जी दा सिक से पाई परम सिंग ते तरम सिंग ने जवें आपा किसे कर कोई बंदा चड़ाई कर जवें अवसोस करन जाई दा ना सड़े पुझाबियां दे विचे आम सुभा अवसोस करन दा ये माहराज कोड़ पाई परम सिंग ते तर्म सिंग आख के केंदे सचे पाशा बड़ा सानू अवसोस है और रूंदे उच्ची उच्ची वैन पाउंदे या साथ संग जी ते हास केंदा पाई परम सिंग ते तर्म सिंग वराग सी सिखा दे मनविच के गुरू कलगी तर आर साहिब जादे शहीद हो गए हर उना दे लखते जिगर नूरे नजर नौने हाल बड़े होन हार देवी देवतियां तो वी बड़े सोने ते शुमनीक महराज साहिब जी दे गुणी साहिब जादे परम सिंग ते तरम सिंग ने अवसोस की ता वेखो गुरु कल की तर दा वराद उना ने तीर दी मुखी लई मालवी दी जेड़ी जमीर असाथ संग जी और रेत लिया जेड़े मालवे गए उना नू पता होवेगा रेत ली जमीन दे विच लकीर बाई कुछ कसमे बाद खोरे हवा आई खोरे मालिक ने आप मिटा दती केंदे परम सिंग तरम स लकीर वेखी सी न ए लकीर मैं बढ़ाई ए लकीर हुण मिट चुकी है ना मैंनो लकीर बढ़ाओ दे यां खुशी होई ना मैंनो लकीर मिटाओ दे यां कोई दुख होया ए सहब जादे अकाल पर गवाए गरू दा सरूब मेरा ही रूप सन ए दुनिया दे विच आए और ग डाई कर गए मैंनो अपना इश्र मन करके पूचो रिष्टे दारिया दे मो दे विच तुसी ना पवो ए गुरू कल की तरजी दा अंदर है और इस तो बाद ए जफर नामे दी बाणी लिख होंदी है साथ संगत जी जफर नामे दा पिछोकड ए है नाट महला चुथा गुर रामदा साहिब जी सोटी सुल्तान दी बढ़ी उस दे विच आया जिनके जन नानिक तुम प्रब दियाल स्वामी तुम तारे दुस्ट हर नखे विचारो इस पंगती दिया अखीर ले बचन तुम तारे दुस्ट हर नखे इस ते तबज्जो देनी है तुम तारे दिखो र नाक्ष होया, कंस होया बड़े पारी पापी होया विलिन होया उनना नो वड़ कोई पापी हो नहीं सकता इननी दुनिया ने उननो लाणता पाईया पर गुरू रामदा साहिव जी दी मुबारक बाणी तुम तारे दुस्ट हर नके हे मेरे अकाल पर गुवाहे गुरू तुम हर नाक्ष नो वितार देता क्यों क्योंके तुसी समझो जदो अकाल पर गुवाहे गुरू अपने अवतारा नो पेज़दा बेशक उपरी पूरण अवतार नहीं सन क्रिशन ते नाम चंदर गुरुनानिक पूरण अवतार है मैं यह नहीं कहरे है ना ता अनु क्रिशन दी पूजा ना जोडने है ना मैं राम दी पूजा दे ना एक कैणा पेड़ा साथ साल पहलों कैणा नहीं पेंदा सी आज दे सिखा दा सुबाया इना दा नाम लेए ता अलरजी हो जान दी आ साथ संगर जी राम ते क्रिशन जेड़े सन बेशक अवतारी पुर्श सन अवतारी पुर्श दी किर्पान दे विच तीर दे विच हाथ दे विच एना बालेा कि जेनो ओ मार्दा ओ दा उधार हो जान दा विचारो साथ संगर जी शेवे पाशा जी दा विला है पहिंदे खानु मार्या तुसी एक्थ यह थे बाबा उतार सिन जी विदी चनदिया मापर पुरष एक्थ यह थे आईसवोन जूसी है औरत तेगे देध दर्शन कीते जेदे नार शेवे पाशा जी ने पहेंदे खानु जनई्यो वार देनार दोपाड करदेता सी। तुसी दर्शन सारया ने कीते होनगे जदो पेंदे खानु जन्यू वार्दे नर शेमे पाशाजी ने उसना उधार कीता उधार शब्दसी वर्त देया उस वेले शेमे पाशाजी ने जिवे प्रिख्या लेनी होंदी अपने प्यारे नो कैन लगे तरस करके पेंदे खा कलमा पड़ला ते उस वेले पेंदे खाने दोवे आत जोड़ले सचे पाश्चा सरकार दो आलम तन शरी गुरु अरगो बिन साहिब जी महराज मैं ता नमक हरामी कीती सी उन एस वेले तुसे सांग ना लवो हुन तवाड़ जड़ी किरपान है ओही मेरा कलमा है ये सादा इतिहास केंगा जिप पैंदे खान दे वे मन दे विच अकीदा आगया के गुरु दी किरपान में नो तारे की साथ संगत जी गुरु कल की तरजी एस फैक्ट तो वाकिफ सन ओ औरन जेव नो किरपान कटार तीर दे नाड़ न जाए उना ने कलम दे नाड़ मारना ता करके कि ते उस दी गती ना हो जावे दोजक दे विच एहो जाप पापी ते दुष्ट रुड जावे कंस रावन हर नाख्ष एना सारिया दा उदार होया होगा पर एजड़ा औरन जेव एड़ा वड़ा दुष्ट पापी या एनो म बाणी पवित्तर नो लेक करके ते दो सिखानो दिती नीले उना दे बाणी उस वेले जिवे एई दिये लेकर के जांदे सी ना बादशामा दे हुकम नामे क्योंके तुसी वाचो हुकम नामा शबद ए राज साही ठाट बाठदा प्रतीक है बादशा हुकम नामे दिन दे होन गुरु साहिव श्रीमे पादशा तन गुरु गोविन सिंग महराज साहिव जी दसवे पादशा ए हुकम नामे दे राया और हुकम नामा लजानदा तरीका सी के जड़ा एदिया सी जड़ा लेकर के जांदा सी अपने सीस उपर सुजांदा सी इवे पाई दया सिंग जी जो पंजा पेयारियां दे मुखी संग और दूसरे साथ संगत जी पाई तरम सिंग जी ओ पंजा पेयारियां विच जो नहीं संग पाई तरम सिंग जी ओ आगरे वारे संग उना नो नीले बाने पवाँ करके ते कल की तरसाइब जी ने अपना जफर नामा दिता अपने सीज उपर उवा दोवा सिखाने टकाया और दीने दी तरती तो तुरे हन ते औरंगाबाद पहुंच दे हन औरंगाबाद तुसी ये समझो बादशा औरंग जेब उस वेले दा बड़ा तनाड बादशा है उदे शाही ऐल कार उनू मिलना और तुसी कालो कैद वो तुसी लंड़न दे विजरेंड वाड़ें कि असी टरीसा में नू मिलना तुसी मिल सक दें सदारन बंदे दी किते पहुंच हूंदी या बड़े बड़ें तक साथ संगती जेड़े उदे अधे ऐल कार सी उदे नेड़े वाड़े बंदे सी ओ केंदे के ए सिक हमी आये या खोरे केड़ी चिटी लेके आये ए कड़ा कोई बादशा आया खोबिन सी ए उना दी नजर सी साथ संगती मैं इत्थिक होर बेंती करदमा ए जड़े मुगर बादशा सी न ए गुरूआ दी करामाता तो वाकिए सिन ए दे वचसन दे वाड़ी गलने जहां गीर दे फेले गुरू अरछन देव जी नो मथाटेकन आया सी जहां गीर ए शाथा सारे पहले परसंगा तो पहला परसंग आं दा जहां गीर म्या मीर दे माहरादा आया सी माफ करना पर मिया मीर ओस वेले मिया मीर दी दरगा देवेच गुरू अरचन देव जी महराजी बिराजे हो सन मिया मीर जबीन ते सी ते गुरू अरचन देव जी महराज मंजे उपर पलंगे उपर शोबित सन जदो आया ते मियामीर ने किया ठैर जो मैं अपने मुर्शद तर्षिरी गुरु अलचन देव जी दी संगत कर रहे है साथ संगत जी जहांगीर नो गुसा आया ते अंदर चले गया ते जदो अंदर गया ते जहांगीर कहन लगा हे मियामीर तू काफिर हो गया हिंदू पीर दे तू चरना दे विच बैठाया एक केड़ा काम जीडी तू मेरे तो प्रतिक्षा कीती मियामीर ने ताडना कीती तू समझदा नहीं मैं गुरू दे चरना दा त्यान तारेया और गुरू सथ समंदर पार ततीरी दे बच्चे नू बचारेया जहांगीर हरान हो गया के गल केड़ी या साथ संगद शी गुरू अरजन देव जी महाराज जी ती समाती खुली नेतर आप जी ने खुले ते जेसे विले अपने हक्ता नू इंज संगत नू दर्शन करवाए जहांगीर ने वेखिया उत्त तीरी दे बच्चे संग मेरा पाव कैन दा के ए मुगल बादशा इना नू पता सी बाबर बादशा होया ओ गुरू नानिक देव जी दी शक्ती तो अवगत सी महराज ने उसनों आख्या सी के तेरिया सत पीडिया राज करने गिया हुमायों फिर आप जी दे गरबार दे विच आया सी आया होट ना गनर सी पर बारा साल दा केल वो के प्रदिक्शा दा समा अपने गड़ पवा करके ते हुमायों भी बक्षिशा इतो लेकर के गया अकबर बाद्शा जीड़ा होया साथ संगजी ओ महराज तीसरे पाद्शा जी ने लंगरा दे विच ओ आप बैठ करके उसने लंगर शक्या महराज ने उसनी दिती कोई जगीर प्रवान नी कीती महराज साथ जी दी स्पुतरी बीपी पानी जी प्रती और जो गीरा लाकर के ते अफ़बर उतो गया जहां गीर बाद्शा संत दोखी होया गुरू साथ जी नो उसने शहीद कीता एस जुनम तोस्छी कदे उसनो बरी नी कर सक्दे बेशक चंदू उतियादक दासी नाम लेंदेयां पर जहां गीर इस पाप तो कदे बरी नी हो सक्दा गवालियर दी पेट जिड़ी होई है जिनो महराज बंदी शोड़ दे रूप दे विच तांसरी गुरू हरगो बिन साथ जी महराज बंदी छोड़ दाता जी दे रूप दे विच सन उस वेले भी महराज सही ने एही कया सेगा जहां गीर होनसी चंदू नो अपने वासकरन लगे तेरा लेखा अकाल पर गुवाई गुरू दोज कांच करेगा ते हुण महराज दसमें पाशा जी दा विला आया है ते दसमें पाशा जी ने इसना उधार नी करना सगो इस चुठी डे ना उसना अंत कर देना है साथ संगत जी ओ दोवे पाई दया सिंग साहिव जी और पाई तर्म सिंग जी आगरे वाडे उते पोंचे बड़ा समा लंगे या कोई मिनना देवे शेमी ने लंगे साथ संगत जी शेमी ने आबाद उनना ने गुरू कलगी तर्साइब जी दे चरना दा ते आता रहा चंडी दी वार दी पहली पौडी प्रिथम पुगवती सिमर के गुरू ना निगले यते आए वाड़ी अरदास कीती कलगी तर्साइब जी दा नाम जोड करके गुरू कलगी तर्साइब जी नो मत्था टेके आप बेंती कीती सचे पाशा बाणी दा बचन है विगन नको लागता गुर पहर दास और खवाला गोबिंद राए पगतन की रास हे गोबिंद राए तनश्री गुरू बढ़िया करामाताना मालिक सी प्रनायामी सी हिंदू उसनु प्रनायाम केंदेया और मुसल्मान उस विद्यानु दमकसी केंदेया ए दमकसी द्वारा रोज मक्के दी जारत करदा सी जिमें साथ संगची साढ़े वास ते असी हरमंदर साहिव जी दे दर्शना दी लालसा कर कि उमर दे विच एक वारी हजूर साहिव जी दे दर्शन करने एना तीर था दे नार मालिक ने सानु जोड़या ऐसे तरीके दे नार मुसल्मार मत दे विच मक्य दी जारद एक वारी जिंदगी ज करनी पेंदी तुसी सारे जान दे या ये हज़ वास्ते जानदे जिड़ा हज जावे उसनो हजी आखिया जानदा औरंग जेव अपने मांदे विच अपने आवनो एहोजा तर्मीम मनदा सी के दम कसी द्वारा अपने सुखम स्रीर दे नार रोज मके दी जारत करदा सी साथ संगत जी ओदर गुरुकल की तर जी महराज आपे सुखम आपे अस्थूला लखी नजाए नानिक लीला आप जी ने अपना स्रीर सुखम दे नुता रहा और सुखम दे ही निले दी तारी अपने कोड़े दी नीले दे शास वार होकर के सुखम दे दे विच आप जी वी मके पहुंचे उत्थे दी जो कटना है उएस पर करमा पुछ तुनाओं दे या कि जिवें मुसल्मान पर करमा कर दे या जिवें ऐसी गुरु महराज दी पर करमा कर दे या औरंग जेव अगे अगे पजे महराँ साहिव जी उसनों पकड़न ओ बड़ा तेज दोड़े उसनों उसनी मौत दिखाई देवे उत्थे गुरु कल्गी तर जी शश्टना अस्टना समेथ सजे तियार पर तियार गुरु माहराज गुरु करगी तर साहिव जी हो थे उन्हादे कमर कसे देवे जिक बड़ा पारी चिल्कना होया बड़ी है लश्का मारदा होया एक कटार है गुरु करगी तर जी माहराज जी पर कम्या कर रहा है औरंग जेड पर कम्या कर रहा है और गुरु कल की तर साहिव जी उसना पिछा कर रहा है साथ संगत जी अंतता माराज साहिव जी ने खबेयों पासियों पर करमा की ती पाव माराज कापे दे केड़े उपाशिक संगे उना ने पर करमा करनी सी दुजे पासेदी होकर के उस ते सुखम सरी रिरताई उना ने पढ़या और साथ संगत जी बकरिया बकरिया रामाया जिडे महरो दा एक टीका शपया है संत बाबा सुरजीत सिंजी बाबा तीजा सिंजी महरो वाडे अदा उना ने एते तक आके के सुखमस दे दे विच जी गुरू कलगी तर साहिव जी ने औरंग जेव दी जड़ी दाड़ी सी पढ़ ले दाड़ी पढ़ ले औरंग जेव दी ते कैन लगे दुश्टा और महराई साहिव जी ने मुठा पाया अपनी कटार नू उस कटार दा नाम सी कटी सा साथ संगत जी उद्रों अकाश वाणी होई अकाश वाणी होई के ए जालम ए दुश्ट ए तरम दे एक लाख दो गिरिया होया मनुक बादशा और नजेब आप जी दी कटार दे काबल नहीं महराई साहिव जी ठैरो साथ संगत जी गुरु गोविन सिंग जी महराजी ने उसनों आक्या दुश्टा मेरे दो सिख पाई तरम सिंग साहिव जी जेड़े मेरे अपना रूप हन जेड़े पंजा पे आरेया दे मुकी हन और दूजा पाई तरम सिंग आगरे वाड़ाए ओ शेमी निया तो तेरे श कियानी गुरु बचल सिंग जी सनों दे हन के ओ कटार देकर के केंदे दुश्टा कटार ऐसे ही ना तेनों मारना सी तेरी किसमत होर तरह दी है और साथ संगत जी जदों ओ जा गया उसने कटार अपने हाथ दे विजवे की बड़ा थर थर कंबया अपने एल कारानों आखिया के ओ दो सिखानों ले आओ साथ संगत जी ओ दो सिखानों लेकर के आए जेस विले लेकर के आए इने जिमें सैव जाने दी प्रिख्या होई सी साथ संगत जी के दलीची शोटी रखी सी के सिर चुका आकर के अगे नों जान तम इनों सलाम हो जावे की इमें औरंग जेव ने पाई दया सिंग जी ते पाई तरम सिंग वास्ते रखी सी इना ने भी पियू दादे का खोल डिटा का जाना ता मेरे मन पाया ने दाना सहीब जादे हैं तका साकिया ता पंजा प्यारे हैं दे मुखी पाई दया सिंग साहीब जी ने सुनिया ही होन किया आप जी ने भी पैर अगे कीते ओधी कचैरी दे विच गये जफर नामा माहराज दी बाणी या केई सिक केंदे या के ए चिठी या इस दी कथा की करनी इस दा पाढ़ की करना ए बाणी है साथ संगत जी गुरू कृत बाणी दे दर्शन करके अपने हठादे विच फड़ करके ते दोवे सिंगा ने गाज के बलाई वाहे गुरू जी का खालसा वाहे गुरू जी की फते जदो औरंग जेब ने ए सुनेया ओदा अंदर दा कंब गया ओँ केंड लगका खालसा पैदा हो गया ते पाई दयासिर साइब जी केंडे हजूर पाब नेड़े या एथ या हाजर या परकट या तेरे सामने जाहर या हजूर दा अर्थ ए हुंदा दुजी बारी फेर औरंग जेब ने किया खालसा परकट हो गया पाई साइब ने वही जवाब दिता तीसरी वार फेर पाई साइब जी ने जेसे विले ए आख्या के हाँ औरंग जेब खालसा परकट हो गया जेड़े उते मलाने बेटे सी शरीयत दे पके क्योंके साथ संगर जी जेड़ा पुजारी वर्ग होंदा ना उनने पूजा दा तान खाना होंदा बेशक ओ बेपर पुजारी सी ता बेशक ओ मुसल्मान दे काजी दे मलाने सी कदे कोई तर्म बढ़े आया जेड़ा कह सकदा के साथ ते नौ साल दे मसूम बचिया नो नीहा दे विच चनवाद वो इन मलाने या ते काजीया ने उफटवा लाया सी इना नो खोरे पैसे नाड़ी मतलब होंदा इना दा दीन एमान नाड़ कोई मतलब नहीं होंदा और जेड़ा नो कैन लगे तू शरादा तार निया शरीया कनून दे मनन वालाया तू आप कनून साए देस पचे लागू कीता कि खालसा शब्द कैना नहीं और तू पुछेया औरंग जेबा के खालसा परगड हो गया तेरी जुमान तो ता ए निकल गया खालसा शब्द और शरादे मताबक तेरा इकनून बढ़ाया सी के जेड़ा खालसा गोगा ओ दी जुमान कटी जावे साथ संगत जी औरंग जेब बड़ी बिफटाज पह गया चिठी की पढ़नी सी उन्हों अपनी जुमान दी पह दी पह गया जेड़े ओ काजी मलाने सी ओ पुखे पैसे दे लालग लिविच कैन लगे बाश्या सी मसले पढ़े या इसलाम दी या किताबा दी चंगी साड़ी पढ़ाई या गाल एदा या के तू सोने दी एक जुमान बना दे ओ सानों दे दे ओ असी कट लवांगे दे रख लवांगे ते तेरी माफ यह हो जा इना दा तर्म से का साथ संगत जी उस तो बाद जिड़ा औरंग से बादशा होया इस बड़ा इने मन दे विच वराग कीता फिकर कीता और इस पाई दया सिंग साहिव जी नो पुछण लगा इस वारतालाप होंदी या उस वारतालाप दे विच पहला प्रशन इस पुछदा की गुरू करामाती है मुसल्मान करामात तो काईल होंदे है एना दा इतिहास दसजा थोड़ी कोई करामात करदे वे गुरू नानिक देव जी माहराजी दी करामात वेक करके सुन मुन नगरी होई देख पीर पया है रना बगदा दी करामात और इते गुरू डे सिखा नो पुछ देया की गुरू करा माती है पाई दया सिंग साहिब जी दा जवाब सुनो साथ संगर जी गुरू करा माती गुरू दे सिख करा माती और गुरू के कुते भी करा माती साथ संगा जी औरंग जेव कैन लगा एक केवे हो सकता जिते होन औरंगा बाद दे विच गुर्दवारा है पाई दया सिंग जी पाई तरम सिंग जी दा पाई दया सिंग जी दे गुर्दवारे उना दे डेरे दे विच एक कुटा हुंदा सी आम डेरियां दे विच बड़े अवारा कुटे हुंदेया साथे सिक पर उपकारी हुंदे ननो रोटी आदे पादन देया मादमावा दे डेरियां दे विच आम कुटे हुंदेया वो तों कुता मगाया अपने डेरे दे विचो वो कुते नू सवा दे विच लेया करके आए ते औरन्जेम कैन लगा हाँ बखाओ करा माद कुता मुरे नू बोलेया हे और अंगेया ते इनू शहुर नी मुख मनुखा वाड़ा शहुर नाम है अकल दा ते इनू अकल नी कोई मनुखा वाड़ी तू होन शेती शेती मरंदी त्यारी करते साटे विची रर तेरे कम साटे वाड़ेया ते बड़ा हरान होया और अंगा बड़ा उसने पश्योताब कीता होन दूजी प्रॉबलम अगे जिड़ा पाईसायो जी ने मंगल पड़ेया इस दे विच वाहिगरू जी की फते लिखेया होया है होन ए शराम मतावक है ए पढ़नी सकदा इनू दमे दी प्रॉबलम आसमे दी जिसनू कहिंदे या कोई वी रेस्परिट्री कंडिशन साधा रोग सी इसनू अस यह नहीं कह सकते कि कल्ला आसमा बड़ाय दुखी सी मतलब बंदे नू साना आवे तक इन्हा दुखी होवेगा एदी जेडी एक ती होई या बड़ी स्यानी उसना नाम सी जेब निसान निसान नाम है इस्तरी जाती दा और जेब नाम है जेवर दा पाब उसना नामनी सी लोकी उसनू जेब निसान कहिंदे सी के तु इस तरी जाती दी गहना है क्योंके वो बीपी एक शायरा सी बड़ी तर्मी सी और बड़ी पड़ी लिखी सी उसने उसनो समझाया के अबा बादशा जे तु चौना के दुनिया वे चोहर तेरा जानदाता समा हो गया अठासी साल दी तेरी उमर हो चुकिया तु बड़ा अउखाया प्राण तेरे ताँ शुटन के जे तु इसनो पढ़ेंगा साथ संगत जी पढ़न वे करे मनिया नहीं ते उसनी जो बच्ची सी जेवन नसा उसने सला दिती के तु कागज उपर लिख दे जो फिर उसने लिखिया इनो रोग तो थोड़ी की फुरसत मिरी साथ संगत जी रोग तो फुरसत थोड़ा को ठीक राजी होया ते फिर इसने एह महराज साथ जी दा पावन और पवित्तर खत पड़या जिस दे मुबारक शंदा दे असी दर्शन करांगे गुरू गोबिसिंजी महराजी ने की कमाल की तीह लखाई दे विच प्रेम साथ सर्वन करो साथ संगत जी असीस बख्षो गुरू कलगी तर साहिव जी दे गुरू पर बतो पहला दासाने पटना साहिव जाना गुरू कलगी तर साहिव जी दे उस पवित्तर अस्थान दे दर्शन करन वास्ते उस तो पहला एक कथा हो जावे और गुरू साहिव जी दे अखल अखर दी एक कथा अपने अलपाग सि साहिब जी असीत वाटे नाम तरीक पंजाक कारांदे तारनी से कहां तुसी असीत बख्षो ए पाशा भी हो रहा है ते इस ते अर्थ भी बड़े कठे नहन ए माले किर्पा करे आप सब संगत प्रेम नारा को रसीत बख्षो जी सत नाम सिरी वाहे गुरू साहिब जी साहिब जी एक ओ अंकार हुकम साथ सिरी वाहे गुरू जी की फत है साथ संगत जी एक ओंकार देखो दुनिया शुरी हुंदी ओंकार तो ओंकार उतपाती किया दिन सबरती और रुहानी दुनिया जड़ी है ओंकार तो शुरू हुंदी है बेशा को गुरुगरंट साहिव जी दी बाणी है या दसम गुरुगरंट साहिव जी दी बाणी है और म लेकिन पराणे सिख दसमे पात्षा जू का गरंत दसम गुरू गरंत भी इसनों आतबे सन क्यों करके दसमे गुरु ता अपने सारे हैं सन्ज है ये थे थे कोई लड़ाई नी ना दसमे गुरू दा गरंत सो जित्थे माहराय साहिव जी एस दसम गुरू गुरंद साहिव जी ने विच मंगल शुरू करते हैं उवी एक ओवनकार मुराखते हैं कि एक अगाल प्रगवाय गुरू उदुती है लासानी है उसने वर्गा कोई दुनिया दे विच है नहीं उवनकार सारे आंदा परकाशक है हुकम सत गुरू बाणी दे विच रामकली राग दे विच जदो कोई प्राणी चड़ाई करदा अपने गरंथी वीरिक बाणी पढ़ दे आना उकेडी है रामकली सत और उकेडा सर्दा सी आया हकारा चलनवारा चलनवारा हुकम सत दा पाव है हे औरंगिया हुकम सत कोई सिंग चड़ाई कर जबे खाल से दा बोला कि ओओ हुकम सत हो गया पाव दुनिया दे विच एक कोई अटल हुकम है ओओ ए है कि बंदे ने मरना और अरंगिया तेरी मौद आ गया और मारा सेंकी मंगल अरम कर दे एक ओवनकार हुकम सत वाहिग्रु दा हुकम होड सत होन लगा स्री वाहिग्रु जी की पते शरोम्णी सुवाइमान शोबनीक वाहिग्रु वहा नाम है अस्चर्जदा गोतम नाम अग्यान अनित रू परकाश किया जिन जित जिड़ा सानू अग्यान दे है नेरे विच्चो ग्यान दे परकाश विच ले जावे ऐसे वाहिगरू जी की हमेशा पते है साथ संग जी जे पंगानी दा युद आप जी ने जिते है सिखाने बदाई दिती गुरू कल की तरसाइब जी ने उत्थे विया किया पही जी तो मेरी ठीक है मेरी जित हो गई पही जी तो मेरी करपा अकाल केरी अकाल पर वाहिगरू दे करपा दे नार ते जीड़ा जीव वाहिगरू दा सिमरन करदा है ओदी भी हमेशा वास ते फते हुं दिया तुसिंथा टाडी बारा सुड़ते होज़साटे टाडी बीर बाउत बारीं शुरुआद करदे जेदे मूरे विच फते जेदे मुक विच फते ओदी हरमदान फते सो ए वाहे गुरु जी की फते दे अर्थ हन जेडा वाहे गुरु दा सिमरन करदा उस जीवती हमेशा वास्त दे फते है जफर नम है स्री मुखवाक पात साही दस्वी जफर नम है ए बाणी दा नम है जफर नम है जित दा ए जित दा पैगाम है या संपर्दाई महापुर्श बाबा किरपाल सिंग जी इस दे अर्थ करदे सन जफर नाम है जबर्दा और अंगिया जेड़े तू वदे कीते कदे मेरे पिता नू चांदनी चौंक विछ रहीद कीता कदे मेरे नूरे नजर लगते जेगर नौ नहाल साहिब जादिया दी उमर वाचन तो बिना अतरमदा युद करके शोटिया नू नीहा विछ चणाया ते वड़ेया ताई चाड़ी सिंगा दे केरे विछ तू दास तो उन्नी लाख दे बीच फोजा कलिया एहो जया दुष्टा तेरा होन असी लिकर लगेया जबर नामा ए संपरदाई अर्थ हन स्री मुख वाच पात साही दसवी एक मुख वाच हुंदेया एक गाउन वाच हुंदेया साथ संगजी ए मुख वाच गुरु कलगी तरजी दे उचारन कीते हुए हन पात साही दसवी महला शब गुरु बाणी दे विच आंदा तन सीरी गुरु गर्ण साही दी बाणी दे विच महले दा एक अर्थ हुंदा है कार और मुकाम जेस वेले साथ संगजी एक कारनू महल दा रूप तार ना पेयाट शाही ठाट बाट दे नाड नीले दे शाह स्वार होतर के हीरें जड़ी कल गी लोडी पैई हात दे विच सिरी साहबा फड़निया पैई या ओस विले ए महले तो पात शाही दसमी विच तबदील हो गया अमाले करामात कायम करीम हे और अंग्जेब तैनू बढ़िया करामाता दा शौक या उमाराज साहभ जी दा प्राता ही लगदा सी ना बाबार राम राय जिस ताही बहुत्दर करामाता तू क्या सी इतिहास विच एहो जाएंगा राय हैं के कल की तरसाहभ जी दे एस जफर नामे तो पहलो माच्छी वाड़े विच्चों एक होर चिठी गई सी पहलो बाशादी चिठी आई सी फिर गुलुकल की तरसाहभ जी ने एक चिठी पेजी सी उबावस मेर से जी पटड़ना साहभ वाड़यां कोड़ सी पर उस इस वेले उस दा शुद कोई सुरूप मिलदा नी उस चिठी दा पर वो दे विच मतलब औरंग जेब ने एहो जहिए गला आखिया सी के मैं तो अनू मिलना चाओना तुसी में नो आकर के मिलो वो दे विच एवी लिखिया होगेगा के मैं कराम कांग करीम वो कमाल दी करामात है वो है अकालप रहाओ गर्सरव शक्ति संपन काइम जेड़ा हमेशा रवेगा और करीम बड़ा उ किर पालू और दे वालू है साध संगत जी महराय सहँजी ने नास्तिक प्रांतीन настоящ दूर करन्वास थे अपने इस्टनो परगट करन्वास के औरन जेव तेनू पता लग जवे के मैं केदा मुरीद हां तू केड़ियां शक्तियां और शरा दा गुमान करदां मैं केदा मुरीदियां जिड़े विद्वान लोग उन्देयां मंगल करदे हना और गुरू कल की तर साहिव जी विद्वाना दे विद्वान बारा शेरा दा बारा बेंता दा ए पावन और पवित्र मंगल कर दे हना काल पर घुवाई गुरू दा तू कायम है हमेशा रेन वाड़ा और कृपलू है रजा बक्ष राजक रहा को रहीमा एस तरीके लिनार तू रजा बक्ष तू तू तमाम खुशिया देन वाड़ा है और साथ संगजी राजक जीव जिते जल मैं थल मैं सब के पेट को पोखन हारा तेती सवेए गुरुकल की तर साहिव जी दी रसना जिनने जीव हन सैल पथर म रिजक आगे करता रहा ए राजक शबत अर्थ हन रोजी दाता और रहा को जीवे महरा साहिव जीदा बचन आया ना बंद खलासी पाने होए के तू दाता बंदी छोड़ है गुरु शेवे पाशा जीदा नाम पे आप दाता बंदी छोड़ इते शबत आया है रहा को हे सचे पात्षा अकाल प्रगवाए गुरू अमा बक्ष तेरी शर्ण लेया है मैं मैं तेरी शर्ण तक दाहां अमा बक्ष बक्षिंद तू सारे आदिया पुलानू बक्ष नवाड़ा ओ दस्तगीर जिवे गुरू तेक बादर साइब की ती शहादत वेले अंकित आउड़ाना बाहे जिनादी पकड़िये सिर दीज़ा बाहे ना छोड़िया गुरू तेक बादर साइब जी बाबत इंज एक वर्नन आउंदा कभी लोकांदा के मालिक ने शहाद इंज आखिया होगेगा साथ संग जी बानू फड़ना ते जे दी बानू तू फड़ना ओ दी बानू शड़ना नहीं एपाव है ओ दस्त गीर तू एहो जा दस्त गीर बानू फड़न वाड़ा है रजा बख्ष रोजी देहो दिल पजीर एस तरी के ले नाल मेरे मालक तू खुशिया देन वाड़ा अपनी रजा बख्ष अपने हुकम दा चंड़ा चलोण वाड़ा अपनी रजा दे विच रखन वाड़ा सानू राजी करन वाड़ा है रजा बख्ष रोजी देहो तू सार्या नू रोजी देन वाड़ा है सार्या गरीबा और अमीरा नू कीडिया दे विच रहन वाड़ा कीडिया वागया जीवानू और बड़े बड़े देवतिया ताई तू ही देन वाड़ा है दिल पजीर जिवे मालिक दी बाणी ने आ क्या न अत मोहन जिवे अत सुन्दर और अत मन मोहन शबत गुरबानी दे विच आए कि तू मन मोहन है तेरा रूप सानू मो लेंदा है एही पाव है दिल पजीर पैदा करन वाड़ा जिरा रूप इनना सोना है शहनशाह खूबी दे हू रहनमू तू बादशावा दे सिर्दा बादशाह तक्त नशीन शहनशाह है और खूबी दे हू किसे विच खूबिया होन पाब किसे विच गुण होन साथ संग जी तू खूबिया गुणा नो देन और रहनमू तू मारक दर्शन करनवारा जिवे पोस्टर दे विच आम की लोग लिखतें देना के फलाने संत दी रहनमाई दे विच साथ संग जी एक गुर्मत ते चीज टुक दी नहीं मैं बेशक महा पुर्शा दे चरना दा पौराया लेकिन गुर्मत अपनी जगा गुर्मत है रहनमाई कली दे कली श्री गुरु गरत साथ जी दी हो सकती और उस अकाल पर को वाही गुरु दी हो सकती या इस करके मेरे मालक शब्द बर्ट देवना रहनमू के बेगून तेरा कोई रंग नहीं है बेचून एस तरीके देना तु चिहना बाहरा हा जिमें किसे दे तिलक लगे हन मुसल्माना दे अपने चिहन सुनत आदे कुंद दिया तु एना सारिया तो रहत है चून बेचून तेरे वर्गा मेरे मालक लासानी अदुती दूजा नमू नमूना नहीं दुनिया दे विच मिलदा गुरू गोबिल सिर्जी ने ऐसे मंगरनू रखिया जाब साइब दे आरंग विच चक्तर चहने और बरन जादी और पात नहिंज है रूप रंग और रेक पेक को कहे ना सकत कहे और इत्हे आप जी शवद बरतद रहे हैं के बेगून बेचून चूंबे नमून ना साजो ना बाजो ना फाजो ना फर्ष विखूए ओ है मेरा मालिक जेड़ा अपनी हकीकत आप पेश कर रहे हैं तूं सोचना तूं मैंनू हरा सकना पर बेशक ना साजो कोई समान ना होवे लड़ाईदा ना बाजो बटे तरंगे कोडे जेडे हन एहो जी कोई कोडे इत हो जा कुछ ना होवे मेरा मालिक ओ है खुदावंद बाक्षिंद ओ आश अरश वाहिगरू उस दयाल दा नाम है उस किरपाल दा नाम है जिसी मैं टेग लिना जेडे आश अरशा दे दे देंदा जेड़ा कदे तेरे मन दे विच भी ने औरंग जेब आ सकदा ओ आश पती अ इंदर बरके जड़े या उना नो हराउन दी तागत मेरे विच अजवी है इस मंगर दे विच गुरू गोबे सिंसाइब जी माहराजी सचे पादशा शमशेर बहादर पुत्रा दे दानी खाल से दे बानी ए अपनी पेश कर रहा के औरंग जेब तु मेनो हारया ना समझ ना साजो ना बाजो ना फौजो ना फर्ष बेशक एक कोई भी चीज मेरे कोड एस हमें ते नो लगदा होवेगा नहीं है पर रब केड़ी बला दा नाम है रब ओस दा नाम है खुदा बंद बक्षिंद ओ ऐश अर्श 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 निया ऐश ओ कराउन वाड़ा है और कराइ या इसी साज संगत जी ताइयो गुरु कलगी तरसाइब जी ने आखिया मितर पेयारे नो हाल मुरीदा दा कहना तुद बिन रोग रजाईया दा रहना एवा इतियादिक बचन आप जी ने आखिय जीना दे विच इस सिद कर दिता कि मैं अर्श दी ऐश तो भी परे आतमा दा अनंदिया ओ मान रहा और अग्जेब तु उनों नहीं खो सकता साथ संग जी इते तक चार बेंट सो हो गए या पंजवावी करत वो जी जहां पाक जबरस्त जाहर जहूर ओ मेरा मालिक अता में दे हद हम चोहाजर हजूर जहां पाक जबरस्त मेरा मालिक सारे जहा दे विच पवित्तर तो पवित्तर वस्तु है जहां पाक जबरस्त जोर जे किसे दे विच है तोस वाहिक रू दे विच या औरंग जे मत तु सोच के तेरे विच जोर है अस्त नाम है है सो जबरस्त जाहर जहूर जे दी जाहर कला प्रतक्ष है आतमे अता में दहद हम चोहा अताम में तू बेहत दाता देन वाला अताम में नाम है दाता दा अताम में देहत तू बेहत दाता देन वाला है तेरे विच कोई दाता दी कोई कम ही नहीं है हम जो हाजर हजूर है सचे पाशा तू हाजरा हजूर जहरा जहूर है एक गुरु कलगी तर साहिव जी महाराजी दे पहले पंज बैंत हन जो बैंत शवद फारसी दा है इननों आपा पंजाबी दे विज दोहरे या शलोग भी आख सक दे हां ए सचे पाशा जी दी पावन और प्वित्र बाणी है समय दी भी समापती होगी साथ संगत जी ऐसे परकार एकागरता देनाल हर हफ़ते होना ए जड़े पहले बारा शेर हन एकाल पर घवाई गुरु दी बंदना है फिर दास्ता अरंब होवीगी जिस दे विच औरंग पाज उकाड़िया गया मैं अंतली एक बेंती करदमा संपर दावादी राए ए है साथ संकत जी के जफर नाम है ताको नामा लिखी 12 हिकायत तामा के ए जड़िया ज़फर जफर नामे दी बाणी है और ए दे नाज़िया ग्यारा हिकायता बेश्च कुछ विद्वान नादा इसना मत पे दे अधर ना जाए लेकिन संपरदावादा मत एह है कि माराज सचे पाशा जी ने जफर नामा जफर नामे दे नार ग्यारा हिकायता ओ सारी या रिला करके साथ संगत जी बारा हिकायता बढ़ दिया हान एथे जादर कि जफर नामा संपरदावा दे रहा है मतावद लेकिन आपा समेदी काड़ करके केवल ता केवल जेड़ा इदासना वारा हिस्सा है जिसनों आपा पहली हिकायत कह सक रहा या जो आम जगदे विच जिसनों जफर नामा मने जा रहा आपा उस दी ही विचार करांगे जे जिन्दगी रही और सुपाग रहा आप गुरू किया संगता दे दर्शन करन दा ते उना हिकायता दे फिर किसे समें दर्शन करांगे गुर्ब परुब तो बादा ते गुर्ब परुब तो पहलो आप जियाने असीस बक्षणी के एस सारी कथा संपूर्ण होजवे और शुद होवे क्यों करके एपाशा भी हो रहा है अपनी पाशा नहीं हिंदी पंजाबी संस्क्रित क्यों करके पंजाबी और हिंदी और संस्क्रित जो अपने ग्यानी वर घुन दे कुछ ना कुछ ने चोड़ कट नहीं दे या ये जड़ी फार्सी जे पाशा है साथ संगत जी ए अर्था नो पढ़ करके ते कंट करना पवेगा और दास्त है भी बच्चा एस करके आप ये बेंती करदा कि आपा सारे ने एकलगी तरजी दिया एना पंगतिया दे पाढ़ करके कथा दी सुमापती करनी या पाढ़ कर देया या सुन देया मेरे वास्त दास मेंती करेओ के एक कथा सुम्पूर्ण होवे और शुद होवे एगो जी असीस भक्षणी गतिया नाहिर देदे विच्च तार्मिया पड़ो जी जहां पाक जब रस्त जाहर जहूर अतामे देद हम चो आखर हजूर वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फते माहे गुरु, माहे गुरु, माहे गुरु, माहे गुरु, माहे गुरु, माहे गुरु,